नमस्कार, आज का हमारा टॉपिक है वायसराय लॉर्ड रिपन। इससे पहले हम लोगों ने लॉर्ड लिटन को पढ़ा था, नाम थोड़े से मिलते जुलते हैं, मतलब सेम तो नहीं है लेकिन लिटन रिपन, तो इसमें काफी सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो एल को आप लोग पहले रखिएगा, आर बाद में आता है, एल पहले आता है। तो वायसराय लॉर्ड लिटन वो 1876 से 1880, उसके बाद फिर रिपन ये जो है 1880 में आया था भारत का वायसराय बनके, चौरासी वर्ष तक ये था, चार वर्ष दोनों। सामने आप लोग वायसराय लॉर्ड ये सब जोड़ लीजिएगा। तो वायसराय लॉर्ड रिपन इसको जो है अपने समय के, मतलब इससे पहले के जो वायसराय थे उनकी तुलना में ये बहुत ज्यादा उदार प्रवृत्ति का था। इसने काफी सारे अच्छे अच्छे काम किए थे जिसके लिए आज भी इसको याद किया जाता है। इसने वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को समाप्त किया था, पिछले वीडियो में हम लोगों ने जाना था वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को। इसके अलावा ilbert bill पारित करने की इसने कोशिश की थी, फैक्ट्री अधिनियम इसके समय में आया था, तो कुछ अच्छे अच्छे काम इसने किए थे। तो एक एक को हम लोग देखते हैं। तो देखिएगा जो लॉर्ड रिपन है ना, ये अठारह सौ छियासठ से अठारह सौ छियासठ से अठारह सौ अड़सठ तक भारत सचिव के रूप में काम कर रहा था। मैंने बताया था अठारह सौ अट्ठावन के अधिनियम के तहत कि ब्रिटेन में एक भारत सचिव के पद को सृजित किया गया था, जो कि कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स और बोर्ड ऑफ कंट्रोल का स्थान लेने वाला था। तो इसने जो है इस वर्ष अठारह सौ छियासठ से अठारह सौ अड़सठ दो वर्ष भारत सचिव के रूप में काम किया था। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे, बड़ा इंपॉर्टेंट हो सकता है। अठारह सौ इक्यासी में इसने लॉर्ड रिपन ने दशकीय जनगणना प्रारंभ की थी। देखो जो मेयो था, लॉर्ड मेयो, उसके समय में प्रायोगिक जनगणना शुरू हुई थी और इसने जो है दशकीय जनगणना शुरू किया। प्रायोगिक जनगणना क्या था, तो वो एक प्रयोग के तौर पर शुरू किया गया था मेयो के समय में अठारह सौ बहत्तर में, तो वो ठीक ठाक रहा, प्रयोग सफल रहा। तो अठारह सौ इक्यासी से दशकीय जनगणना शुरू किया गया। दशकीय जनगणना या फिर कहें नियमित जनगणना, तो इसको शुरू करने का श्रेय जाता है वायसराय लॉर्ड रिपन को। काफी बार पूछा गया है कि ये जो दशकीय जनगणना है, नियमित जनगणना है भारत में किसके द्वारा शुरू किया गया था, तो ये रिपन के द्वारा शुरू किया गया था। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट जो मैंने अभी बताया उसको इसने समाप्त किया था, पिछले वाले वीडियो में हमने उसको देखा। फैक्ट्री अधिनियम, प्रथम फैक्ट्री अधिनियम करते हैं इसको। देखिएगा हमारे भारत में काफी सारे फैक्ट्री इस समय स्थापित हो चुके थे, तो फैक्ट्रियों में काम करने वाले मजदूरों के हितों की रक्षा के उद्देश्य से लॉर्ड रिपन के समय में प्रथम फैक्ट्री अधिनियम लाया गया। मतलब इसमें कुछ सुविधाएं दी गई थी किनको, मजदूरों को। तो देखिएगा कुछ विशेष चीजें जो पूछा जाता है। पहला तो आपको यही याद रखना है कि इसके समय में पहला फैक्ट्री अधिनियम आया था अठारह सौ इक्यासी में। क्या कुछ हुआ था तो देखिएगा एक चीज तय किया गया कि सात वर्ष से कम आयु के बच्चों से काम नहीं करवाया जा सकता। कितने? सात वर्ष से कम आयु के बच्चों से किसी भी फैक्ट्री में कार्य नहीं करवाया जा सकता। जो फैक्ट्री मालिक मालिक है उसको दंडित किया जा सकता है। और ये जो अधिनियम है ना, प्रथम फैक्ट्री अधिनियम, केवल उन फैक्ट्रियों, उन कारखानों पर लागू होता था जहां पर श्रमिकों की संख्या, मजदूरों की संख्या सौ अथवा उससे अधिक हो। जहां पर कम मजदूर होंगे वहां पर यह चीज लागू नहीं होता था। तो पहला चीज, सात साल से कम उम्र के बच्चे से काम नहीं लिया जा सकता। दूसरा चीज बोला गया कि बारह वर्ष, मतलब कि सात वर्ष से लेकर के बारह साल तक के बच्चों के कार्य करने के घंटे तय किए गए। मतलब सात साल से छोटे बच्चे से काम नहीं लिया जाता था भाई, सात आठ नौ साल के बच्चे से काम लिया जा सकता था। इसका कहने का मतलब सात साल से नीचे के बच्चे से काम नहीं लिया जा सकता था। लेकिन यहां आप लोग देखिएगा, गौर करिएगा कि भाई सात साल, आठ साल, नौ साल, दस साल का बच्चा भी तो बहुत छोटा होता है ना, तो उस समय उससे भी काम लिया जाता था। जो लोग थे ना वो खुद अपने छोटे छोटे बच्चों से काम करवाते थे, क्योंकि दशा जो है उस समय काफी खराब थी। तो बारह वर्ष से कम आयु के बच्चों के कार्य करने के घंटे निश्चित किए गए, और जो बड़े थे, बारह वर्ष से बड़े और जो वयस्क लोग थे, उनके कार्य के घंटे कोई किसी तरह से निश्चित नहीं थे। कभी दस घंटा, कभी बारह घंटा, जैसा मालिक का मन हो वैसा वो काम करवाता था। उसके बाद अगला जो चीज किया गया कि कारखानों में अगर ऐसा कोई मशीन लगा हुआ है जो थोड़ा सा खतरनाक टाइप का है, संकटग्रस्त मशीन है, या फिर थोड़ा सा उसमें कोई खराबी आ गई है लेकिन फिर भी काम चल रहा है, पुराना मशीन है या फिर कोई खतरनाक टाइप का मशीन है, उससे व्यक्ति को नुकसान पहुंच सकता है, तो ऐसे मशीनों के चारों तरफ बाड़ा लगाना अनिवार्य था। मतलब कुछ घेरा लगाना, जैसे मान लो ये कोई मशीन है तो इसके चारों तरफ ऐसा कुछ सुरक्षा के लिए लगाया जाए ताकि कोई गलती से उधर न जाए, इस तरह से। तो ये चीज था। और फैक्ट्री अधिनियम के तहत जो चीज लागू की गई उसके निरीक्षण के लिए एक निरीक्षक नियुक्त किया गया, निरीक्षक के पद को सृजित किया गया, तो ये ध्यान रखेंगे। तो फैक्ट्री अधिनियम, प्रथम फैक्ट्री अधिनियम किसके समय में लागू हुआ था, ये बहुत बहुत बार पूछा गया है। प्रथम दशकीय जनगणना ये भी पूछा जाता है। इसके बाद इसको स्थानीय स्वशासन के संस्थापक के रूप में भी जाना जाता है, ये भी काफी बार पूछा गया है। स्थानीय स्वशासन से तात्पर्य अभी जैसे जो पंचायती राज व्यवस्था है, नगरीय निकाय है, ये सब क्या है, स्थानीय स्वायत्तशासी संस्थाएं। तो स्थानीय स्वशासन का जनक या फिर संस्थापक इसको हम लोग बोल सकते हैं। तो इसने क्या किया, जो ग्राम है, ग्रामीण स्तर, ग्रामीण स्तर पर इसने क्या किया, स्थानीय बोर्ड, ग्राम, ग्रामीण स्तर पर इसने क्या किया, स्थानीय बोर्ड, गांवों में क्या होता था, स्थानीय बोर्ड। उसके बाद जिला, जिला में होता था जिला उप विभाग, जिला उप विभाग। तालुका अथवा तहसील में, तालुका अथवा तहसील में होता था तहसील विभाग, हाँ तहसील बोर्ड, तहसील बोर्ड, तालुका बोर्ड अथवा तहसील बोर्ड। देखो गांवों में क्या स्थानीय बोर्ड, जो गांव है ग्रामीण क्षेत्र है वहां पर स्थानीय बोर्ड, जिला में, जिला मुख्यालय में भी आ, क्या होता है, जिला पंचायत होता है, तो उस समय बनाया गया जिला उप विभाग। और जो तालुका है तहसील, तालुका और तहसील एक ही होते थे, तो वहां पर बोर्ड होता था, तालुका बोर्ड अथवा तहसील बोर्ड। उसके बाद जो नगर थे, नगरों में नगर पालिकाओं की स्थापना की गई। और इन ये जो संस्थाएं थी स्थानीय स्वशासी संस्थाएं, इनको काफी सारे अधिकार भी दिए गए ताकि ये लोग स्वायत्तशासी हो सके। और इनके जो सदस्य होते थे अधिकतर गैर सरकारी सदस्य होते थे, मतलब सरकार द्वारा नियुक्त नहीं होते थे, मतलब शासकीय कर्मचारी नहीं होते थे, बहुत वो भी होते थे लेकिन अधिकतर जो सदस्य होते थे गैर सरकारी होते थे। और इन बोर्डों का जो अध्यक्ष होता था वो गैर सरकारी सदस्यों द्वारा चुना जाता था। तो ये तमाम चीजें आप लोग ध्यान में रखिएगा। वैसे हम लोग इसको डिटेल में पढ़ेंगे, ब्रिटिश कालीन स्थानीय स्वशासी व्यवस्था, तो ये चीज था। इसके बाद देखिएगा इसके समय में अठारह में शिक्षा व्यवस्था में सुधार करने के लिए एक समिति स्थापित की गई, जो कि अक्सर पूछा जाता है, हंटर समिति, हंटर समिति, या इसी को आप जो है कमेटी भी बोल सकते हो, हंटर समिति, सॉरी हंटर आयोग बोलेंगे इसको, सॉरी हाँ आयोग, हंटर आयोग। ये कब आया था? तो अठारह में। इसमें जो है शिक्षा व्यवस्था में सुधार करने का प्रयास किया गया था अठारह इससे पहले अठारह में क्या आया था? वुड डिस्पैच आया था ना लॉर्ड डलहौजी के समय। तो वुड डिस्पैच उसके द्वारा जो भी व्यवस्थाएं की गई थी उसी के आधार पर शिक्षा व्यवस्था चल रही थी, तो उसी में सुधार करने के उद्देश्य से हंटर आयोग स्थापित किया गया था अठारह में। तो ये किसके समय लाया गया था? लॉर्ड रिपन के समय में। काफी कुछ पूछा गया, स्थानीय स्वशासन, हंटर आयोग, प्रथम फैक्ट्री अधिनियम, प्रथम दशकीय जनगणना, उसके बाद vernacular press act को समाप्त करना, ये सब जो है इसी के खाते में जाता है। इसके बाद अगला जो चीज है ilbert bill. क्या था भाई ilbert bill? इल्बर्ट ना एक न्यायाधीश का नाम था ilbert bill, तो उसके द्वारा ये लाया गया था, तो इसीलिए ilbert bill बोला गया। देखो क्या था कि पहले ना जो ग्रामीण क्षेत्र के जो न्यायालय होते थे उसमें भी जो फौज दीवानी न्यायालय जो दीवानी मामलों की सुनवाई करते थे पैसा कौड़ी वाला, तो उसमें क्या होता था कि जो भारतीय न्यायाधीश होते थे ना वो यूरोपीय लोगों की सुनवाई नहीं कर सकते थे। मतलब देखो जो नगरों में जो न्यायालय होते थे जिला मजिस्ट्रेट नगरों में, वहां पर जो भारतीय न्यायाधीश है वो यूरोपीय और भारतीय दोनों के मुकदमे सुन सकते थे। लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों में जो यूरोपीय थे, अंग्रेज थे, उनका बड़ा दबदबा चलता था। तो वहां पर जो है भारतीय न्यायाधीश यूरोपियों के मामलों की सुनवाई नहीं कर सकते थे। तो जो रिपन था उसने एक कानून बनाया, एक नया नियम बनाया और उसके तहत भारतीय न्यायाधीश और अंग्रेज न्यायाधीश इन दोनों के अधिकार को समान कर दिया। मतलब कि चाहे गांव हो चाहे शहर हो, सब जगह जो है भारतीय न्यायाधीश भी अंग्रेज न्यायाधीश के समान सभी का, चाहे वो यूरोपीय हो चाहे भारतीय हो, सभी के मामलों की सुनवाई कर सकते हैं। तो इससे जो है अंग्रेज भड़क जाते हैं और वो लोग जो है इस ilbert bill का बहुत बहुत ज्यादा विरोध करते हैं। आगे चल करके जो लॉर्ड रिपन है ना, उसको फिर इसको बदलना पड़ता है, ilbert bill को वापस लेना पड़ता है। वो क्या करता है कि जो भारतीय न्यायाधीश हैं वो अंग्रेजों की अगर सुनवाई करते हैं, अंग्रेजों के मामले की सुनवाई करते हैं, तो वो अंग्रेज न्यायाधीश के साथ मिलकर के सुनवाई करेंगे, ऐसा बोला गया, अकेला नहीं कर सकता। तो इसमें ये सुधार किया गया। तो ilbert bill ये काफी विवादित रहा, अंग्रेजों ने विद्रोह कर दिया था, विद्रोह तो नहीं बोलेंगे, हाँ, लेकिन इसको श्वेत विद्रोह बोला जाता है क्योंकि गोरे लोगों ने इसको किया था, तो इसी कारण इसको श्वेत विद्रोह बोला जाता है। देखो अंग्रेजों ने जब भी विद्रोह किया है तो उसको श्वेत विद्रोह का नाम दिया जाता है, गोरा विद्रोह, श्वेत विद्रोह। तो ilbert bill ये भी इसी के टाइम पर आया हुआ था और इससे जो है भारतीय न्यायाधीश और यूरोपीय न्यायाधीश दोनों को समान अधिकार दिया जा रहा था और इस चीज से उस समय के जो अंग्रेज जो भारत में रह रहे थे उनको बड़ा मतलब बेकार लगा और उन्होंने जो है इसका विरोध किया। और इसी ilbert bill के कारण ही लॉर्ड रिपन ने अपना कार्यकाल पूर्ण होने से पहले ही त्याग पत्र दे दिया था। एक इंपॉर्टेंट चीज बच रहा है उसको मैं बता देता हूं। इसके समय में ना जो वित्तीय विकेंद्रीकरण, देखो भाई वित्तीय विकेंद्रीकरण पीछा ही नहीं छोड़ रहा है। लॉर्ड मेयो ने इसको शुरू किया था ना वित्तीय विकेंद्रीकरण, लॉर्ड मेयो, उसके बाद फिर नॉर्थ ब्रुक उसने भी इसको जारी रखा, फिर लॉर्ड लिटन, पिछले वाले वीडियो में भी मैंने बताया था ना वित्तीय विकेंद्रीकरण। तो जो लॉर्ड रिपन था इसने वित्तीय विकेंद्रीकरण को और अच्छे से व्यवस्थित किया। मतलब जो वित्त का जो वित्तीय शक्ति है उसको प्रांतों को भी दिया जा रहा था ना लॉर्ड मेयो के समय से, तो इसने जो है उसको और अच्छे तरीके से वो किया, मतलब इसको लागू किया। तो वित्तीय विकेंद्रीकरण मेयो ने इसको शुरू किया था, देखिएगा। तो इसने क्या किया, वित्तीय शक्तियों के बंटवारे के लिए जो वित्तीय शक्तियां हैं उसको तीन भागों में बांट दिया। कौन कौन से थे वो तीन भाग? पहला था साम्राज्य, साम्राज्य एक मिनट, हाँ, साम्राज्य मदे, ये पहला था, मतलब इसमें जो भी शक्तियां थी वो केंद्र के पास थी। उसके बाद दूसरा था प्रांतीय मदे, मदे मतलब मद, प्रांतीय मद। उसके बाद तीसरा था बांटे हुए मद। देखिएगा अभी जो अपना जो संविधान है वहां पर जो शक्तियां हैं उसको तीन भागों में बांटा गया है ना। शक्तियां वहां सभी प्रकार की शक्तियों को, यहां केवल वित्तीय शक्तियों की चर्चा हो रही है, लेकिन हमारे भारतीय संविधान में जितने प्रकार की शक्तियां हैं उसको तीन भागों में बांटा गया है। एक संघ सूची, दूसरा राज्य सूची, फिर समवर्ती सूची। तो कुछ उसी तरह से इसने जो है वित्तीय विकेंद्रीकरण किया। वैसे इसमें बाकी शक्तियां भी थी। तो देखिए जो साम्राज्य मद है, साम्राज्य मद, इसको आप केंद्र समझ सकते हो या संघ सूची समझ सकते हो, केंद्र। तो साम्राज्य मद मतलब जो केंद्र है उसके पास क्या क्या शक्तियां थी, तो देखिएगा इसने क्या किया, जो सीमा शुल्क है, जो सीमा शुल्क से जो आय प्राप्त होता है, डाक से, तार से, रेलवे से, नमक से, टकसाल से, सैनिक आय, भूमि कर, इन सब चीजों से जो भी आय प्राप्त होगा वो केंद्र के पास होगा। उसको कौन वसूल करेगा? केंद्र वसूल करेगा और वो केंद्र की आय कहलाएगी। और केंद्र जो भी खर्चा करेगा वो उसी प्राप्त आय से करेगा। तो ये केंद्र हुआ। उसके बाद देखिएगा प्रांतीय मद। प्रांतीय मद के अंतर्गत जेल, जो कारावास होगा ना, कारागृह, जेल। उसके बाद देखिएगा डॉक्टरी सेवा, डॉक्टरी सेवा से भी उस समय काफी टैक्स मिलता था। उसके बाद देखिएगा मुद्रण, मुद्रण मतलब जो उस समय प्रेस थे, जो भी पुस्तकें वगैरह छपती थी, उससे जो इनकम होता था। राजमार्ग, सड़कें, साधारण प्रशासन, इन सब चीजों से जो भी आय प्राप्त होगा वो किसके खाते में जाएगा? प्रांत के खाते में। प्रांत ही उसको वसूल करेगा, वो प्रांत की आय कहलाएगी और प्रांत उसको अपने हिसाब से खर्च करेगा। उसके बाद जो तीसरा है बांटे हुए मद। बांटे हुए मद आज के समवर्ती सूची के समान होता था। इसके अंतर्गत क्या क्या आता था? तो आबकारी, आबकारी, उसके बाद स्टाम्प, जंगल, पंजीकरण शुल्क, ये सब जो है बांटे हुए मद के अंतर्गत आता था। और जैसा कि बोल रहा है बांटे हुए मद, तो इसको जो है ये दोनों आपस में बांट लेते थे, मतलब केंद्र और प्रांत दोनों जो है बराबर बराबर बांटते थे। ये वाला को पहला वाला केंद्र पूरा रख लेता था, उसको खर्च करने का अधिकारी वो खुद था, और दूसरा वाला से जो आय मिलता था ये वसूल करता था प्रांत और उसी को खर्च करता था। तीसरा वाला दोनों आपस में बराबर बराबर बांट लेते थे। तो जैसे आज के समय का संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची, कुछ उसी तरह का। तो ये वित्तीय विकेंद्रीकरण जिसको कि लॉर्ड रिपन ने अच्छे से इसको लागू किया, व्यवस्थित किया। तो लॉर्ड रिपन के संबंध में इतनी सारी चीजें आप लोग ध्यान में रखिएगा। वैसे ना यहां से जो ilbert bill था, हंटर आयोग, उसके बाद हाँ ये दो चीज इसको ना अलग से और डिटेल में पढ़ेंगे क्योंकि काफी बार ना डिटेल भी पूछा जाता है, तो आने वाले किसी वीडियो में हम लोग देखेंगे। और अगले वीडियो में हम लोग क्या देखेंगे, लॉर्ड डफरिन, अभी नहीं देखेंगे लॉर्ड डफरिन को, थोड़ा सा हम लोग ये देखेंगे क्या भारत में राष्ट्रीय आंदोलन की शुरुआत, उसको देखेंगे, उसके बाद फिर लॉर्ड डफरिन, धीरे धीरे फिर राष्ट्रीय आंदोलन शुरू होता चला जाएगा। तो वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, जो भी डाउट हो जरूर लिखिएगा ताकि मैं उसको सॉल्व कर सकूं। वीडियो को जितना हो सके उतना आप लाइक करिएगा, अधिक से अधिक लोग देखेंगे तो मुझे भी अच्छा खासा मोटिवेशन मिलेगा और मैं इसी तरह से आप लोगों के लिए वीडियोस लेकर के आता रहूंगा। वीडियो को लाइक करिएगा, जितना हो सके लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।